कैसे आप सब आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे मैं आपनी स्वागत करता हूँ एक बार फिर से आपका अपने यूटूब चैनल एक्जाम जैस्ट में आज हम बात करने वाले हैं सीपी ओ एसाई का जो आपका पीटी है उनके सभी जोनों के जो हैं आपके एड्मिट कार्ड पीटी जो हैं स्टेटस जारी हो चुके है यह ने की स्टेटस की आपका एड्मिट कार्ड ही जारी हो चुका है चैसे कि आप सभी लोग जानते हैं इसके अंदर 1876 वेकेंसी थी सेलरी आप देख सकते हैं और आपका जो एक्जाम हुआ था वो आपका 5 अक्टूबर को खतम हो गया था 7 अक्टूबर को आपकी अंसर की आ गई थी 25 अक्टूबर को आपकर डिजल्ट आ गया था और 14 नवंबर से हमारे जो हैं पीटी जो है स्टार्ट है तो अगर पीटी का आपके पास मेल नहीं आया है वैसे मेरे पास जो है मेल आ चुका है आपको मैं दिखाऊंगा कि मेल किस टाइप से आया है और वहीं अगर आपने मेल से चेक नहीं किया है तो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डारेक्ट लिंक भी दे दूँगा जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते नर और डबलूर सी यार एसार डबलूर इन सभी के जो है स्टेटस और एड्मिट कार्ड जो है जारी हो चुके हैं अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है अपना एड्मिट कार्ड तो साइट पर वीजिट करिए क्लिक हेर पर जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके का आजाएगा यहाँ पर आप यह एगरी पर क्लिक करने के बाद समिट पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपके पास यह फिल करने के लिए आजाएगा अगर आपको यह लिंक नहीं मिल रहा है तो आपके पास एक मेल भी आया होगा जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूं कि मेरे पा जो मेल आया है वो इस तरीके से आया है DPSI 2023 PT PST download admit card इसके जैसे ही मैं नीचे scroll down करता हूँ तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि our police force examination जो है will be conducted होंगे 14 नवंबर से you are advised to visit website and download admit card यहाँ पर इसने बता दिया है कि मेरा admit card है वो आ चुका है मैं वहाँ official side से जाका download कर लूँ यहाँ पर मैं जैसे ही यह link दिया हुआ यहाँ पर click करता हूँ click करता हूँ तो यह हमको SST की official website पर जो है पोहचा देगा और यहाँ पर यहाँ से मैं यह वाला जो link है इस से पर click करके जो है अपने admit card को निकाल सकता हूँ तो इस video पस इतना ही मिलते हैं next video में next update के साथ तब तक के लिए धन्यवाद करता हुआ करता हुआ।